आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे, अ, waiting list खत्म होने वाली है। हाँ बिल्कुल सही सुना आपने। मैंने इससे पहले कई waiting list के लेक्चर्स बनाए हैं, बट आपको बता दूं कि अगले कुछ सालों में, आ, हाँ कुछ सालों में आपने ठीक सुना कि तुरंत खत्म नहीं होंगी ये, बट, अ, दस पंद्रह साल में सर अरे क्या कर रहे हो सर इतना लंबा, तो थंबनेल में अभी क्यों लिखवाया? अबे थंबनेल में नहीं लिखवाते तो तुम लोग आते हैं यहाँ पे। तो एक लाख करोड़ का जो इन्वेस्टमेंट है नई ट्रेन में वो होने वाला है, ठीक है। रेलवे मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव ने बोला है। अब waiting list आपको पता ही है कि चार तरीके की बेसिकली waiting list होती है। इसमें जनरल waiting list सबसे कॉमन होती है। होता क्या है ना कि जैसे अगर मान लीजिए कि ट्रेन में सौ सीटें हैं तो भर्ती रिजर्वेशन पचास पे ही होते हैं, बाकी पचास कोटे पे होते हैं, ठीक है। कोटा होता है जैसे senior citizen quota, women's quota, ठीक है, हैंडीकैप्ड कोटा, students कोटा, ये सब डिफरेंट तरीके के बारह या तेरह कोटेज होते हैं, ठीक है, टोटल। तो अब पचास पे कोटा, अब मान लो जैसे आपने देखा होगा ना कि आपकी waiting list पंद्रह है, एकदम से आपकी कंफर्म हो जाती है जब चार्ट बनता है। वो इसलिए क्योंकि अगर जैसे एग्जांपल के तौर पे कि पचास आपका रिजर्वेशन हुआ, ठीक है, उसके बाद आपकी waiting list शुरू होगी, रिजर्वेशन बुकिंग होनी है सौ सीटों पे, बट पचास पे रिजर्व ये होना है आपका, मतलब जो आपको दिखाई देगी, और बाकी पचास कोटे के लिए है, है ना। तो अब पचास जैसे ही फुल हुई तो ये वन टू थ्री फोर ऐसे waiting list दिखाना शुरू कर देगा। अब मान लो कि ये जो पचास कोटे वाली है इनमें से पच्चीस ही कोटे वाले आते हैं, तो पच्चीस फ्री हो गई, तो पच्चीस जो है वो रिलीज कर दी जाएगी। यानी कि आपकी waiting list जैसे मान लो एग्जांपल के तौर पे कि पंद्रह है, ठीक है, और यहां पे पच्चीस फ्री कर दी गई है क्योंकि पच्चीस सीटें भरी नहीं कोटे से, तो आपकी waiting list आराम से कंफर्म हो जाएगी। तो ये कंसेप्ट होता है, ठीक है। लेकिन अब देखिए रेलवे में एक तो प्रॉब्लम यह है कि आजकल बड़े वीडियोस आ रहे हैं। मैंने देखा छठ पूजा के बाद कई ऐसे वीडियोस देखे हैं जब, अ, लोग जो हैं वो बिना टिकट के या उन्होंने जनरल का टिकट लिया तो एसी टू एसी थ्री में चढ़ जा रहे हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि उन्होंने छठ में देखा कि जब हम एसी में ट्रैवल कर रहे थे कोई रोकने वाला था नहीं, तो कहीं ना कहीं उनको यह लग गया। अब इसमें रेलवे को संज्ञान लेना पड़ेगा क्योंकि भाई जिन्होंने टिकट लिया है, और ये जो waiting list वाला कंसेप्ट है ना, ये, ये थोड़ा गड़बड़ है। इसमें क्या है, जैसे अगर आपके पास विंडो टिकट है तो आप ट्रेन में ट्रैवल कर सकते हो, लेकिन ट्रेन में आप कैसे ट्रैवल करोगे भाई, सीटें तो लिमिटेड ही है ना, तो आप नीचे बिछा के सोगे। तो ये कंसेप्ट गलत है, इसको रोकना चाहिए, इसको सरकार को ध्यान देना चाहिए, रेलवे मिनिस्ट्री को इस पर ध्यान देना चाहिए। तो ये पूरा हिसाब किताब ऐसे जो है वो रेलवे लिस्ट। और अगर मान लीजिए कोटे की सारी फुल हो गई तो फिर आपको फिर ये वेट करना पड़ेगा कि कोई कैंसिल करवा ले, ठीक है, टिकट आपसे जो पहले हो तभी आपकी कंफर्म होगी, वरना कंफर्म नहीं होती है। एक होता है प्रोबेबिलिटी, ठीक है, सबसे बेस्ट है प्रोबेबिलिटी देख लो, तो कंफर्म टिकट पे जाओ, ठीक है, एक ऐप आती है वो बेस्ट है, उस पर आपको प्रोबेबिलिटी दिख जाएगी और प्रोबेबिलिटी पे आपको पता लग जाएगा सेवेंटी टू एट्टी परसेंट में, मतलब अगर प्रोबेबिलिटी इतनी है तो कंफर्म हो ही जाती है। तो पिछले पंद्रह सोलह दिन का आपको दिखा देगा, और बिल्कुल ही किस्मत खराब रही तो फिर बस से जाना और क्या करोगे। तो इंडियन Railways जो है, अब ये रेलवे लिस्ट कैसे खत्म होगी, जो waiting list है, नई ट्रेन एक्वायर की जाएंगी। आपको बता दूं कि दो हज़ार पचास तक दस हजार वंदे भारत चलाने का प्लान है।
आज पाँच नई वंदे भारत, मुझे बड़ी गुस्सा आई कि लखनऊ से एक भी वंदे भारत दी नहीं, पटना के लिए दी, बनारस के लिए आपको देनी चाहिए थी। कानपुर से ऑलरेडी वंदे भारत चल रही है बनारस के लिए, आपने दोबारा दूसरी वंदे भारत दे दी आज कानपुर को। ये क्या है? ये बहुत गलत मुझे लगा, मुझे समझ में नहीं आया कि डिसीजन के पीछे क्या लॉजिक था, ठीक है, क्योंकि लखनऊ से बहुत सारे लोग बनारस के लिए जाना जाते हैं, तो आपको लखनऊ से बनारस वंदे भारत चलानी चाहिए थी। एनीवे, अब जो है सो है। तो इंडियन Railways जो है वो नई ट्रेन जिसका इन्वेस्टमेंट लगभग एक लाख करोड़ के करीब होगा, एक्वायर करेगा अगले कुछ सालों में, ठीक है। साथ ही साथ उन्होंने, क्योंकि देखिए अभी सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा जो ट्रैवलिंग हो रही है वो रेलवे से ही हो रही है, पैसेंजर ट्रैवल सेक्टर में बहुत ज्यादा। तो मिनिस्टर ने यह भी बोला है कि भाई जो हम अपग्रेड करने वाले हैं ये इसी का ही पार्ट है और हम नंबर ऑफ ट्रिप्स और अवेलेबिलिटी जो है वो बढ़ाने वाले हैं, ठीक है। अब गोल यही है कि हम रिप्लेस करें जो, जो भी हमारा स्टॉक है, सात हजार से आठ हजार ट्रेन जो है वो ऐड होंगी। तो अभी अगर आप टोटल मिला दें, वैसे तो अगर आप पैसेंजर ट्रेन मतलब अगर आप मालगाड़ियों को अलग कर दें तो हमारे पास तकरीबन अभी साढ़े चौदह हजार के करीब ट्रेन हैं, और मालगाड़ियों को भी ऐड कर दे तो पच्चीस हजार के करीब होगी, ठीक है, चौबीस से पच्चीस हजार, थोड़ा आंकड़ा इधर उधर हो सकता है। तो अभी सात से आठ हजार नई ट्रेन हम और ज्यादा ऐड करने वाले हैं, टेंडर्स निकाले जाएँगे और उसके बाद जिसकी सबसे बढ़िया बिडिंग होगी हम उसी को कॉन्ट्रैक्ट देंगे और एक लाख करोड़ जो है, देखिए आपको बता दूँ कि अगले पंद्रह साल यानी कि इसमें टाइम भले ही लगेगा, लेकिन waiting list एक बड़ी सिरदर्दी होती है और इतनी सारी अगर ट्रेन चला दी जाएँगी तो जाहिर सी बात है waiting list कंफर्म हो जाएगी। बट प्रॉब्लम यह है ट्रैक्स का क्या, मैंने एक लेक्चर लगाया था ना, बनाया था कि हमारी रेलवे बीमार है, मेन ट्रेन की बात नहीं है, पॉलिटिक्स की वजह से आप ट्रेन लॉन्च करते जाओ, बट ट्रैक्स तो उतने ही है ना, तो लेट ट्रेन लेट क्यों होती है? इसी वजह से होती है। ट्रेन बहुत ज्यादा ट्रैक्स है ही नहीं, ट्रैक्स को बढ़ाओ भाई, ट्रैक्स की जरूरत है हमको, ट्रेन से ज्यादा समय ट्रैक्स की जरूरत है। अब सरकार ट्रैक्स पे भी काम कर रही है, ट्रैक्स जितने ज्यादा ट्रैक्स होंगे ना उतना बढ़िया होगा, ठीक है, उतनी हमारी जो लेट हो जाती है ना ट्रेन, उसकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व होगी। तो रेलवे ने ऑलरेडी सेवेंटी परसेंट जो ढाई लाख करोड़ का बजट था, और रेलवे एक ऐसा सेक्टर है जिसने जबरदस्त तरीके से अपना बजट जो है वो इस्तेमाल किया है, तो सेवेंटी परसेंट जो इनका ढाई लाख करोड़ है अभी दो हज़ार चौबीस के लिए जो बजट था वो ये इस्तेमाल कर चुके हैं। अब इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि अभी और बारह लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट चाहिए ताकि जो current level of economic growth है दो हज़ार तीस तक हम उसको केटर कर सके। क्योंकि आपको पता है कि रेलवे ही जो जैसे अभी डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर डीएफसी बनाए जा रहे हैं, ये भी बहुत ज्यादा जरूरी है। मालगाड़ी सबसे ज्यादा रेवेन्यू रेलवे को टिकट से नहीं आता है, सबसे ज्यादा रेवेन्यू मालगाड़ियों से आता है, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम यह होती है कि मालगाड़ी की स्पीड धीमे है, मालगाड़ी क्योंकि भाई सबसे पहले आप पैसेंजर ट्रेन को जगह देंगे तो मालगाड़ी लेट हो जाती है, अगेन ट्रैक्स की कमी। तो एक डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर आपको पता ही है कि लगातार बनते ही जा रहे हैं और कई कंप्लीट भी हो गए हैं, ओके, तो ये चीज है। तो अभी कैपिटल बजट की अगर बात करते हैं तो रिनोवेशन हो रहा है लगातार, नए नए इंजन आ रहे हैं। अब भैया वो नीला वाला इंजन कितना जबरदस्त है, ठीक है, W A P W A G, ये क्या होता है? वाइड। पहले हमारा नैरो गॉज होता था, वाइड हो गया तो wide alternative AC current use करते हैं। और ये जो अगर पी आगे लगा है तो पैसेंजर, यानी कि वो पैसेंजर ट्रेन को ले जाता है, मतलब passenger train in the sense की एक्सप्रेस, मेल, सुपरफास्ट उनको, और अगर जी लगाए तो गुड्स ट्रेन को ले जाता है, ठीक है, वो इंजन। तो आप ये चीज आप समझ लीजिएगा आज से, कभी भी अगर आप इंजन देखें तो वैप और ये आखिरी वर्ड देखिएगा, पी है कि जी है, जी है तो मालगाड़ी का इंजन है और पी है तो, और कई बार आपने पीजी तो दोनों को ही ले जाएगा वो, कभी अगर जरूरत पड़े तो मालगाड़ी को भी और ऐसे पैसेंजर को भी। ओके, तो ये चीज है। तो मिनिस्टर ने यही बोला है कि भाई देखो अभी लगभग साढ़े तेरह किलोमीटर का, क्योंकि आपको पता है ना ईस्टर्न वेस्टर्न ये भी चार में डिवाइडेड है, ठीक है, जो डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर है, तो अभी ये वाला पूरा का पूरा कॉरिडोर जो है ये खुल गया, मतलब इसको हमने कंप्लीट कर लिया है और ये बहुत जल्द जो है वो ओपन होगा गति शक्ति टर्मिनल से, यानी कि एक तरीके से जहां पे कई बार ऐसा होता है कि जो इंडस्ट्रीज है, आपको पता ही है कि स्टील और कोयले की इंडस्ट्रीज हैं, वो उनको बहुत ज्यादा जरूरत होती है Railways की, फटाक से उन्हीं के ही कंपाउंड में जो ट्रेन जाती है और सब कुछ लद लाद के वो ले जाती है। अब डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर में स्पीड बढ़ेगी, कई बार 10-10 12-12 दिन तक कंसाइनमेंट लेट हो जाता है, लेकिन जैसे ही ये आएगा गति शक्ति कार्गो टर्मिनल्स, फटाक से हमारा काम जो है वो होगा। 80% वेस्टर्न इसका पूरा लगभग लगभग कंप्लीट होगा और बहुत जल्द ये खुलेगा। अब ये खुलेगा ना तो जो जैसे हमारे मेन ट्रैक्स पे भी जो, जो हमारे मालगाड़ियां चलती हैं, ठीक है, जो फ्रीट्स चलते हैं, उन पे भी बल कम पड़ेगा। मतलब आप ये समझिए कि मालगाड़ियों की वजह से भी मालगाड़ी भी लेट हो रही है, ट्रेन भी लेट हो रही है, तो अब ऐसा नहीं होगा क्योंकि एक जगह से आप ये बाहर हटा दोगे तो दूसरी जगह अपने आप तेज हो जाएगी। ओके, तो ये चीज है। तो 5000 से 6000 किलोमीटर ये सबसे इंपॉर्टेंट है। ये जो ट्रैक वाली प्रॉब्लम है ना, क्योंकि इतनी सारी Railways अगर आ जाएंगी तो आपको ट्रैक्स भी उतने ही हिसाब से चाहिए और ट्रैक्स की ले डाउनिंग आपको करनी पड़ेगी। अभी तो कई जगह तो सिंगल ट्रैक ही आपको देखने को मिलेंगे, तो क्या होता है कि एक फिर प्लेटफॉर्म पर ट्रेन खड़ी होती है, वो वेट करती है ताकि दूसरी ट्रेन क्रॉस करे। देखा है, क्योंकि मल्टीपल ट्रेन चलती हैं। अब इसमें भी सबसे पहले जो प्रीमियम ट्रेन हैं, जैसे मान लीजिए कि आपकी एक्सप्रेस ट्रेन भले ही पहले निकली हो स्टेशन से और दो घंटे बाद आपकी प्रीमियम ट्रेन आ रही हो, बट पास प्रीमियम ट्रेन को ही पहले दिया जाएगा, आपकी एक्सप्रेस ट्रेन को रोका जाएगा। सबसे पहले आपकी प्रीमियम ट्रेन होती हैं, वंदे भारत, शताब्दी, राजधानी, तेजस। उसके तेजस को तो सबसे पहले पास दिया जाता है, क्योंकि अगर दो घंटे से ज्यादा ट्रेन लेट हो, मुझे भी ढाई सौ रुपए में लेते, ठीक है, ट्रेन लेट थी दो घंटे से ज्यादा तो ढाई सौ रुपए मिलते हैं, है ना। तो ढाई सौ रुपए रेलवे को बहुत करोड़ों का घाटा हो जाता है भाई आईआरसीटीसी को। तो सबसे पहले तेजस हो गई आपकी, वंदे भारत हो गई, ये सबको, उसके बाद आपकी सुपर फास्ट ट्रेन को प्रेफरेंस दी जाती है, फिर आपकी एक्सप्रेस मेल और लास्ट में पैसेंजर, ठीक है। तो इसीलिए हम देखते हैं कि कई बार आप कहते हैं कि अभी यार ट्रेन बहुत देर से खड़ी हुई है यार इस प्लेटफॉर्म पे, वो क्रॉसिंग करवाई जाती है, दूसरी ट्रेन को क्रॉस करवाया जाता है, बेटा आगे जाओ तुम्हारा बहुत ज्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी, जल्दी निकलो, पहुंचो गंतव्य पे, क्योंकि किराया जितना ज्यादा इनसे आता है उतना पैसेंजर से थोड़ी ना आता है।
तो वही चीज है। तो अभी अगर हम बात करते हैं तो पांच किलोमीटर का जो ट्रैक है उसको हमने बिछा दिया है। लगभग हर दिन 14 किलोमीटर ट्रैक जो है वो लगातार बिछाए जा रहे हैं। तो इसी से ही waiting list जो है वो खत्म होगी। अब लगभग साढ़े दस हजार सात सौ चौवन जो है, अगर इंडियन Railways की बात करें तो इतनी ट्रिप्स होती हैं, ठीक है। तो प्लान तीन हजार और ट्रेन को ऐड करना है। अब वैसे धीमे धीमे ट्रेन ऐड होती जा रही हैं, है ना। अब अगर दस हजार ट्रेन बोला जा रहा है तो आप ये भी समझो कि हर साल लगभग अगर हम वैसे भी लगा लें, ठीक है, एक आंकड़ा लगा लें, तो 600 से 700 ट्रेन तो हमको मिलनी ही है हर साल। हर साल 600 से 700 भी बहुत हो गई यार। तो इसका मतलब हर साल जो है वो रेलवे जो है वो waiting list खत्म करने के कगार पे है ही है। बट इसे कितना फायदा होगा तो वो भी देखना पड़ेगा। नेशनल ट्रांसपोर्टर भाई जैसे ही कोविड जो है खत्म हुआ है वो 568 से ऑलरेडी ये बढ़ गया है, ठीक है। ये बहुत ज्यादा मतलब ट्रेन में लोग बहुत ट्रैवल कर रहे हैं और मुझे कोविड के बाद तो एकदम से भीड़ आ गई है, एकदम से हर जगह ऐसी भीड़ है कि मतलब भाई Railways में तो भयानक भीड़। अरे रेलवे छोड़िए, एयरपोर्ट पे ऐसा लगता है बस अड्डे पे आ गए हैं, इतनी भीड़ है, इतनी भीड़ है कि क्या बताए, बहुत भीड़ है यार। तो ये चीज है। उसके बाद फिर वंदे भारत, ये मैंने अभी आपको बताया कि अगले तीस सालों में दस हजार के करीब वंदे भारत सरकार दौड़ाएगी। फिलहाल अभी अगले साल तक पचहत्तर और वंदे भारत जो है वो दौड़ाने वाले। और वंदे भारत मुझे लगता है सबसे बेस्ट है, ठीक है, जो प्रीमियम अफोर्ड कर सकते हैं वो वंदे भारत, ये सरकार का बहुत बढ़िया कदम है, क्योंकि एक तो कम दूरी के लिए होती है छह सात मतलब, और दूसरी चीज आपका जैसे अभी एग्जांपल लेते हैं नई दिल्ली से वैष्णो देवी, है ना, वो इतनी शानदार है, कम जगह रुकती है, जल्दी भागती है और कम टाइम लेती है, ठीक है। और क्योंकि स्टॉपेज है नहीं और उसको सबसे पहले प्रेफरेंस दिया जाता है, तो इससे यूजर एक्सपीरियंस अच्छा होता है। अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो वंदे भारत में जाओ, बढ़िया है, ठीक है। तो अभी और अब ये कश्मीर तक भी चलने वाली है, सबसे बड़ी बात ये नॉर्थ ईस्ट में चलेगी वंदे भारत, और ये आप उल्टी गिनती शुरू होगी जनवरी से, ये कश्मीर को तोहफा मिलने वाला है, तो बहुत बढ़िया है भाई। देखो इंडियन Railways मैं हमेशा प्रेफर करता हूं, रेलवे से बेस्ट कुछ होता है नहीं, ठीक है। आप हटाइए एरोप्लेन को कुछ भी, पर जो रे ट्रेन में ठक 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 ऐसा मजा आता है ना, हिलते रहते हैं, तो वो जो मजा है ना वो ट्रेन में, स्पेशली स्लीपर में। अब तो स्लीपर नया जनरल हो गया है और एसी थ्री स्लीपर हो गया है, लेकिन स्लीपर में बहुत मजा आता है, जो विंडो खुली होती है बढ़िया, है ना। अ, लेकिन ये करना चाहिए, भीड़ बहुत ज्यादा बढ़ती जा रही है। वंदे भारत तो लॉन्च करते जा रहे हैं, बट आप आम लोगों को भी सोचे, जनरल कहां, जनरल के जनरल के डिब्बे धीमे धीमे खत्म करते जा रहे हैं, लेकिन दिक्कत भीड़ तो उतनी और बढ़ी गई है, तो अब क्या करें? तो या तो अब रेलवे को रिक्रूटमेंट निकाले वो, ठीक है, क्योंकि मैंने कई बार देखा है कि जब जो स्टेशन आता है उस पर बहुत भीड़ चढ़ती है और वो किसी भी डिब्बे में चढ़ जाते हैं। इससे दिक्कत ये होती है कि जिन्होंने टिकट लिया है उनको परेशानी होती है। अब बेचारे ये क्या करें, आप किसी दिन जनरल डिब्बे में बस जाए, नर्क से भी बुरा हाल है, नर्क से भी बुरा हाल है, आप परेशान हो जाएंगे, आप ट्रैवल ही नहीं कर पाएंगे। अगले स्टेशन पे कुछ लोग तो अभी तो इतनी भीड़ थी कि कुछ लोग स्टेज चढ़ ही नहीं पाए, उनका कंफर्म्ड टिकट है वो चढ़ नहीं पाए ट्रेन के अंदर। ऐसे ऐसे डराने वाले videos farm, new fear unlocked, तो ये लेक्चर था, I hope आपको समझ में आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.